Good morning students. Today we read the second chapter of S S T, FOOD WE EAT. भोजन जो हम लोग करते हैं। Food is one of our basic need. भोजन हमारे मूल ज़रूरतों में से एक है। We all need food to live and grow. हम लोगों को जीवित रहने के लिए और वृद्धि करने के लिए भोजन की ज़रूरत होती है। Food gives us energy to work and play and to stay healthy. भोजन हमें ऊर्जा देता है जिससे हम लोग काम कर सकते हैं, खेल सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। Food protect us against disease. भोजन हमें विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बचाता है। It is an important part of our life. यह हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। We can not live without food. हम लोग बिना भोजन के जीवित नहीं रह सकते हैं। अब हम लोग सोर्सेस ऑफ फूड के बारे में जानेंगे। सोर्सेस ऑफ फूड का मतलब भोजन के स्रोत होता है। There are two main sources of food, plants and animals. हम लोग जितनी भी तरह के भोजन करते हैं वह या तो हमें प्लांट से, पेड़ पौधों से मिलता है या एनिमल्स, जानवरों से मिलता है। पेड़ पौधों से हमें fruits, vegetables, food grains, pulses, spices, ये सारे चीज़ मिलते हैं, जबकि एनिमल्स से हमें मिल्क, एग, मीट, ये सारी चीज़ें मिलता है। Milk is good for our bones and teeth. दूध हमारे हड्डियों और दांतों के लिए बहुत अच्छा होता है। We must drink two glasses of milk every day. हम लोगों को प्रत्येक दिन दो ग्लास दूध पीना चाहिए। दूध से बटर, घी, चीज़, कर्ड यानी मक्खन, घी, पनीर, दही आदि बनाया जाता है। Milk is called a complete food. दूध को पूर्ण भोजन भी कहा जाता है। अब हम लोग काइंड्स ऑफ फूड, भोजन के प्रकार के बारे में जानेंगे। Different kinds of food help us in different ways. विभिन्न प्रकार के भोजन हमें विभिन्न प्रकार से मदद करते हैं। These are three kinds of food. यह तीन प्रकार के होते हैं।
Energy giving food, body building food and protective food. Energy giving food means ऊर्जादायक भोजन, बॉडी बिल्डिंग फूड मीन्स शरीरवर्धक भोजन एंड प्रोटेक्टिव फूड मीन्स सुरक्षादायक भोजन। अब हम लोग एक एक कर इन तीनों प्रकार के फूड्स के बारे में जानेंगे। At first, energy giving food. The food that give us energy are called energy giving food. इसका मतलब वैसे भोजन जो हमें ऊर्जा देते हैं उसे एनर्जी गिविंग फूड या ऊर्जादायक भोजन कहते हैं, जैसे राइस, शुगर, बटर, घी etc. Next, body building food. The food that help us to grow and also make our body strong are called body building foods. वैसे भोजन जो हमारे शरीर के वृद्धि एवं विकास में सहायक होते हैं तथा हमारे शरीर को मजबूत बनाते हैं, ऐसे भोजन को हम लोग बॉडी बिल्डिंग फूड या शरीरवर्धक भोजन कहते हैं, जैसे egg, meat, pulses, milk. Next, protective food, सुरक्षादायक भोजन। The food that protect us from falling ill and keep fit, keep us fit are called protective food. वैसे भोजन जो हमें विभिन्न प्रकार के बीमारियों से बचाता है और हमें फिट रखता है, उसे हम प्रोटेक्टिव फूड या सुरक्षादायक भोजन कहते हैं। इस प्रकार के भोजन में different types of fruits and vegetables आता है। अब हम लोग नेक्स्ट क्लासेस में different diet, balance diet and good eating food के बारे में जानेंगे। Thank you.